अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मेरा नाम है नुमान आरिफ और आप देख रहे हैं TwinEssential YouTube चैनल। आज की इस वीडियो में हम इस टेबल का 3D render निकालेंगे। तो आइए चलिए स्टार्ट करते हैं। 3D render निकालने के लिए सबसे पहले हम इस टेबल को FBX में एक्सपोर्ट करेंगे। तो हम अपने फाइल टैब की तरफ चलते हैं, एक्सपोर्ट और 3D model. यहाँ पे हम अपने टेबल को FBX में एक्सपोर्ट करेंगे। ये हमारा टेबल FBX में एक्सपोर्ट हो चुका है। तो अब चलते हैं हम अपने रेंडरिंग सॉफ्टवेयर की तरफ। अपने टेबल को 3D render करने के लिए हम keyshot का इस्तेमाल करेंगे। तो सबसे पहले हमें इस तरह का कुछ इंटरफेस मिलता है। यहाँ पे हम इंपोर्ट मॉडल और अपने टेबल को इंपोर्ट कर लेंगे। तो ये हमारा टेबल keyshot पे इंपोर्ट हो चुका है। सबसे पहले हम अपना कैमरा सेट करेंगे। तो अपने टेबल को एक पोजीशन में सेट करके जिस तरह भी हम चाहें, और सीन्स टैब में आएंगे, यहाँ पे कैमरा ऐड वो कैमरा, और यहाँ पे हम अपने कैमरे को कोई भी नाम दे सकते हैं, जैसे कि मैं टेबल लिखता हूँ। तो ये हमारा कैमरा सेट हो चुका है। अब हम इस टेबल को कहीं भी अगर रोटेट कर लेते हैं या किसी भी व्यू में चले जाते हैं तो जस्ट हम टैब पे क्लिक करेंगे और हम अपने वापस उसी पोजीशन पे आ जाएंगे। तो चलें अब हम अपने टेबल को मटेरियल्स लगाते हैं। मटेरियल लाइब्रेरी में आएंगे, ग्लास, और यहाँ से हम कोई भी ग्लास सेलेक्ट करके सिंपल ड्रैग एंड ड्रॉप अपने टेबल के मिरर पर रखेंगे और ये देखें टेबल के मिरर को टेक्सचर्स लग गए हैं। इसी तरह हम अपने फ्रेम को भी टेक्सचर लगाएंगे। मेटल, कोई भी मेटल यहाँ से हम सेलेक्ट कर सकते हैं और सिंपल ड्रैग एंड ड्रॉप करके अपने टेबल को लगा सकते हैं। जैसे कि मैंने इस तरह ये मटेरियल्स लगाए। अगर हम इन मटेरियल्स की प्रॉपर्टी में कुछ चेंज करना चाहते हैं तो मटेरियल पर डबल क्लिक करें और साइड पे मटेरियल बार खुल जाएगा। यहाँ से हम मटेरियल की रोटेशन और इसके कलर को चेंज कर सकते हैं।
तो इस तरह फ्रेंड्स हम अपने टेबल को टेक्सचर्स कंप्लीट करेंगे और इसके बाद रेंडर पे क्लिक करेंगे। यहाँ से हम अपने फ़ाइल की लोकेशन और फॉर्मेट सेट करेंगे कि रेजोल्यूशन बाय डिफ़ॉल्ट भी हमारे पास ऑप्शन है और अलग अलग भी हम चाहें तो इंसर्ट कर सकते हैं। बाय डिफ़ॉल्ट कोई भी हम सेलेक्ट करके रेंडर पे क्लिक करेंगे तो ये हमारा tabel render होना शुरू हो चुका है। तो लीजिए फ्रेंड्स, हमारे टेबल की रेंडर इमेज रेडी।